आज हम प्रयोगशाला संबंधी खतरों और उनके संकेतों के बारे में जानेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि प्रयोगशाला खतरनाक रसायनों, रेडियोधर्मी पदार्थों, जैविक नमूनों, धारदार यंत्रों, कांच के बने उपकरणों और ज्वलनशील वस्तुओं आदि से भरी होती है। प्रयोगशाला में कार्यरत लोगों को इन सभी चीज़ों के साथ जुड़े खतरों के बारे में पूरी जानकारी होना अत्यंत आवश्यक है। आज हम संयुक्त राष्ट्र द्वारा विकसित एक प्रणाली द्वारा दिए गए सुरक्षा संकेतों की चर्चा करेंगे। आज हमारे साथ चर्चा के लिए सृष्टि जी और ललिता जी मौजूद हैं। मैं आपका स्वागत करती हूँ। सृष्टि जी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि एक समावेशी कक्षा में जहाँ विशिष्ट आवश्यकता वाले विद्यार्थी भी उपस्थित होते हैं, उन्हें इन सुरक्षा संकेतों से हम किस प्रकार अवगत करा सकते हैं?
प्रयोगशाला में हर जगह सभी विद्यार्थियों और शिक्षकों के लिए ये संकेत अंग्रेजी, हिंदी, ब्रेल और स्पर्शनीय रूप में सुलभता से उपलब्ध होने चाहिए। अतः प्रयोगशाला में सुरक्षा के लिए विद्यार्थियों, शिक्षकों और प्रयोगशाला स्टाफ को इन सुरक्षा संकेतों को जानना भी अति आवश्यक है।
ललिता जी, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि सामान्य चेतावनी संकेत क्या हैं और क्या हम इसे सभी प्रयोगशालाओं में इस्तेमाल कर सकते हैं?
जी हाँ, हम सामान्य चेतावनी सुरक्षा संकेत को हर प्रयोगशाला में इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, सामान्य चेतावनी सुरक्षा संकेत में एक पीले त्रिकोण में एक काला विस्मयादिबोधक चिन्ह है। यह एक सामान्य चेतावनी देता है कि यहाँ खतरा मौजूद है।
बिल्कुल सही, ये हमें याद दिलाता है कि आपको प्रयोगशाला में सावधानी से काम करने की आवश्यकता है। कई बार ऐसा होता है कि रासायनिक अभिक्रियाओं में धूम यानी वाष्प निकलते हैं, तो क्या ये वाष्प हानिकारक हो सकते हैं?
धूम सुरक्षा इस प्रतीक द्वारा दर्शाया जाता है। जब रसायनों या रासायनिक अभिक्रियाओं से खतरनाक वाष्प या धूम उत्पन्न होते हैं तो यह हमारे श्वास नली के माध्यम से शरीर के अंदर जाते हैं और उससे संबंधित समस्याएँ उत्पन्न करते हैं, जैसे सांस लेने में तकलीफ होना या कभी-कभी श्वसन संबंधी विकार उत्पन्न होने का कारण भी बनते हैं। हमें रासायनिक अभिक्रियाओं से उत्पन्न खतरनाक वाष्प से एक निश्चित दूरी बनाकर तथा मास्क पहनकर काम करना चाहिए।
हम देखते हैं कि प्रयोगशाला में ऐसे कई उपकरणों का प्रयोग किया जाता है जिससे कई प्रकार की विकिरणें निकलती हैं। आप मुझे ललिता जी यह बताइए कि क्या यह हमारी आँखों और त्वचा के लिए नुकसानदेह हो सकती हैं?
जी हाँ, आप प्रयोगशाला में कई तरह की विकिरणों के संपर्क में आते हैं, जैसे कि रेडियोधर्मी विकिरण, प्रकाशिक विकिरण, अनायनकारी विकिरण और लेजर विकिरण। सबसे पहले मैं आपको रेडियोधर्मी विकिरण के बारे में बताना चाहूँगी। रेडियोधर्मी विकिरण हमारे लिए बहुत घातक हो सकती है। रेडियोधर्मी विकिरण की उपस्थिति को हम इस सुरक्षा संकेत द्वारा इंगित करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, रेडियोधर्मी सुरक्षा के सार्वभौमिक प्रतीक में एक केंद्रीय वृत्त के चारों ओर 120 डिग्री की दूरी में स्थित तीन पंखुड़ियां हैं। इस प्रतीक की उपस्थिति परमाणु विकिरणों के साथ प्रदूषण या अनुचित जोखिम से बचने के लिए सावधानी का संकेत दर्शाती है। प्रयोगशाला में रेडियोधर्मी विकिरणों के स्रोतों में एक्सरे उपकरण और कण त्वरक शामिल हैं। प्रकाशिक विकिरण। प्रकाशिक विकिरण विद्युत चुंबकीय वर्णक्रम का हिस्सा होती है। इसमें हम यूवी विकिरण, दृश्य प्रकाश और अवरक्त विकिरण को दिखाते हैं। प्रकाशिक विकिरण हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है। यूवी विकिरण से आपकी आँखों को नुकसान हो सकता है तथा यह आपके शरीर में म्यूटेशंस भी पैदा कर सकती है। अनायनकारी विकिरण। अनायनकारी विकिरण रेडियोधर्मी विकिरण से भिन्न है क्योंकि यह वायु, जल और जैविक तंतुओं पर असर डालती है। इस विकिरण के लिए सुरक्षा संकेत को हम इस प्रकार दर्शाते हैं। अनायनकारी विकिरण के कई स्रोत हमारे आसपास मौजूद हैं रहते हैं, पर हम ऐसी विकिरणों के संपर्क में आए दिन आते हैं, जैसे माइक्रोवेव उपकरण। तीव्र अनायनकारी विकिरणों के संपर्क में आने से आपके शरीर को नुकसान पहुँच सकता है। लेजर विकिरण। लेजर विकिरण सुरक्षा संकेत प्रयोगशाला में कार्यरत लोगों को यह जानकारी प्रदान करता है कि लेजर विकिरण से खतरा मौजूद है। प्रयोगशाला में लेजर संचालन के दौरान आपको आँखों और त्वचा की रक्षा के लिए आँखों के चश्मे और अज्वलनशील कपड़े पहनने चाहिए।
हम देखते हैं कि हमारे आसपास के वातावरण में आए दिन आग संबंधी दुर्घटनाएँ होती रहती हैं, तो उनसे बचने के लिए हमें किन किन अग्नि सुरक्षा संकेतों की जानकारी होना आवश्यक है? सृष्टि जी, ये मैं आपसे जानना चाहूँगी।
अग्नि सुरक्षा प्रतीक स्वास्थ्य और आपदा प्रबंधन की जानकारी देने के लिए उपयोग किया जाता है।
इसको खतरे की चेतावनी देने, निर्देश प्रदान करने और सुरक्षा हेतु जानकारी देने के लिए दर्शाया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, अग्नि सुरक्षा संकेत में आग की खुली लपटें दिखाई गई हैं। हमें इन लपटों के आसपास नहीं जाना चाहिए। हम यह भी देख सकते हैं कि यहाँ विभिन्न अग्नि सुरक्षा संकेत दिए गए हैं जो दैनिक जीवन में हमारे प्रयोग में आते हैं, जैसे कि अग्निशामक, अग्नि आपातकालीन टेलीफोन, अग्नि सुरक्षा घंटी, अग्नि सुरक्षा पाइप, अग्नि सुरक्षा सीढ़ी, अग्नि शमन यंत्र, आपातकालीन निकास बाईं ओर, आपातकालीन निकास दाईं ओर, आपातकालीन निकास दिशात्मक तीर जो जिस भी ओर संकेत करे, प्राथमिक चिकित्सा एवं आपातकालीन टेलीफोन। कई बार हम प्रयोगशालाओं में ऐसे संकेत भी देखते हैं। यह प्रतीक दर्शाता है जब खुली लौ का उपयोग होता है तो यह आग या विस्फोट का कारण बन सकता है। इसीलिए खुली लौ का प्रयोग करते समय अत्यंत सावधानी बरतनी चाहिए।
हम प्रयोगशाला में कई बार ज्वलनशील पदार्थों के संपर्क में आते हैं, तो इसके लिए क्या हमें एक अलग सुरक्षा संकेत की आवश्यकता होती है? ललिता जी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी।
हाँ, बिल्कुल। ज्वलनशील पदार्थ ऐसे पदार्थ होते हैं जो आसानी से प्रज्वलित हो जाते हैं। यह पदार्थ नमी, पानी, खुली आग, गर्मी के स्रोत और चिंगारी के संपर्क में आते ही जोरदार रूप से जलते हैं। तरल ज्वलनशील पदार्थों को आँखों और त्वचा से दूर रखें तथा ठोस पदार्थों को गर्मी के स्रोत व चिंगारी के संपर्क में न आने दें।
क्या प्रयोगशाला में कार्य करते समय हमें किसी प्रकार के संक्रमण का खतरा भी हो सकता है? सृष्टि जी, आप हमें बताइए।
हाँ बिल्कुल, हम जब प्रयोगशाला में काम करते हैं उस समय बैक्टीरिया, कवक और प्रोटिस्ट का खतरा होता है, तब यह चिन्ह दर्शाया जाता है।
प्रयोग के समय लापरवाही विद्यार्थियों, शिक्षकों अथवा सहयोग कर्मियों के लिए घातक संक्रमण का कारण बन सकता है। तो क्या इनके जैविक अवशेषों के निपटान में भी हमें कोई सावधानी बरतनी चाहिए? क्या यह पर्यावरणीय संकट का कारण भी बन सकते हैं?
बिल्कुल, यह संकेत दर्शाता है कि प्रयोग के पश्चात जैविक कचरे का अत्यंत सावधानी पूर्वक निपटान करना चाहिए ताकि किसी भी प्रकार की हानि ना हो और यह पर्यावरणीय संकट का कारण भी बन सकती है। पर्यावरणीय जोखिम एक अवस्था या घटना है जिसमें आसपास के प्राकृतिक वातावरण को खतरे की संभावना होती है।
हम देखते हैं कि प्रयोगशाला में कई प्रकार के ऑक्सीकारक रसायन भी पाए जाते हैं, उन्हें हम कैसे पहचान सकते हैं? ललिता जी, आप बताइए।
ऑक्सीकारक कर्मक वह रसायन होते हैं जो कमरे के ताप पर रासायनिक पदार्थों का ऑक्सीकरण करते हैं, जिससे आग लगने या विस्फोट होने की संभावना बढ़ जाती है। ऑक्सीकारक पदार्थों पर आप ऐसा संकेत देख सकते हैं।
ध्यान रहे, हमें ऐसे पदार्थों को ज्वलनशील, दहनशील और सहज दहनशील पदार्थों से दूर रखना चाहिए। प्रयोगशाला में कार्य करते समय आपको अपने शरीर और आँखों का भी खास ध्यान रखना चाहिए।
यह सुरक्षा संकेत दर्शाता है कि उपयोग में लाए गए रसायन कपड़ों में दाग लगा सकते हैं या आपके शरीर को जला सकते हैं। इसीलिए लैब कोट को प्रयोगशाला में काम करते समय अवश्य पहना जाना चाहिए। ध्यान रहे, जब आप सांद्र रसायन जैसे कि सल्फ्यूरिक अम्ल या हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ काम कर रहे हैं तो दस्ताने, प्रयोगशाला कोट और जूते पहने होने चाहिए ताकि रसायनों के संपर्क में कहीं भी त्वचा न आए। जहां खासकर नेत्र सुरक्षा की आवश्यकता है वहां यह प्रतीक इस्तेमाल किया जाता है। जहां यह प्रतीक लगा हो वहां काम करते समय सुरक्षा चश्मे अवश्य पहनने चाहिए। गर्म उपकरणों को काम में लेते समय सावधानी बरतने के लिए यह संकेत दर्शाया जाता है।
ये विद्यार्थियों को संभावित घातक जलन से स्वयं को बचाने में मदद करता है। ललिता जी, आप बताइए कि प्रयोग के समय अगर संक्षारक पदार्थ किसी की आंखों में चला जाए तो क्या करना चाहिए?
जब भी कोई संक्षारक पदार्थ आपकी त्वचा के संपर्क में आता है तो वह आपके शरीर में जलन उत्पन्न करता है। यदि आपकी आंखें संक्षारक पदार्थ के संपर्क में आती हैं तो उनको नुकसान पहुंच सकता है। अगर ऐसा पदार्थ आपकी आंखों में चला जाए तो तुरंत किसी चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए। किसी संक्षारक पदार्थ की उपस्थिति में हम इस सुरक्षा संकेत का उपयोग करते हैं।
सृष्टि जी, आप हमें बताइए कि अगर प्रयोगशाला में कटीले और जहरीले पौधे प्रयोग में ला रहे हैं तो हमें क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए?
जी हाँ, इसके लिए भी एक सुरक्षा संकेत मौजूद है। यह सुरक्षा चिन्ह दर्शाता है कि जब आप जहरीले पौधे या कटीले पौधे प्रयोग में लाते हैं तो यह हानिकारक हो सकते हैं। इसीलिए इस तरह के पौधों को प्रयोग में लाते समय शिक्षक की उपस्थिति होना अनिवार्य है।
यदि आपको कुछ पौधों से एलर्जी हो तो इसके बारे में अपने शिक्षक को अवश्य बताएं और प्रयोग में ना लाएं। और अगर हम जीव जंतुओं पर प्रयोग कर रहे हैं तो हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? सृष्टि जी, आप बताइए।
जब भी जीवित या संरक्षित जीव जंतुओं पर अध्ययन किया जाता है, तब जानवरों और विद्यार्थियों की सुरक्षा सुनिश्चित की जानी चाहिए। ध्यान रहे, प्रयोग समाप्त होने के बाद हाथों को ठीक प्रकार से धो लेना चाहिए।
ललिता जी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि यदि प्रयोग करते समय कांच के उपकरण टूट जाएं तो हमें क्या करना चाहिए?
खंडित कांच के सामान के सुरक्षा संकेत को हम इस प्रकार दर्शाते हैं। रसायन प्रयोगशाला में यदि आप कांच के सामान के साथ काम कर रहे हैं जो कि टूट सकता है, जैसे कि कांच के कंटेनर, कांच की टेस्ट ट्यूब्स, थर्मामीटर, फनल इत्यादि, तो आपको अत्यंत सावधानी पूर्वक कार्य करना चाहिए और अगर आपको टूटे कांच को संभालने की आवश्यकता पड़े तो कट प्रतिरोधी दस्ताने पहनने चाहिए। आपको कभी भी गर्म कांच के सामान को स्पर्श नहीं करना चाहिए क्योंकि यह आपके शरीर को हानि पहुंचा सकता है। तापन उपकरण सुरक्षा संकेत को हम इस प्रकार दर्शा सकते हैं।
रसायन प्रयोगशाला में हम कई बार विस्फोटक पदार्थों को प्रयोग में लाते हैं। इन रासायनिक पदार्थों के साथ हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए? सृष्टि जी, आप हमें बताइए।
विस्फोटक पदार्थों में पर्याप्त मात्रा में ऊर्जा संग्रहित होती है। यदि उनका गलत तरीके से उपयोग किया जाए तो वे विस्फोट कर सकते हैं। कुछ सामग्रियों को विस्फोटक खतरा चिन्ह के साथ लेबल किया जाता है। इन पदार्थों को बहुत ही सावधानी से इस्तेमाल किया जाना चाहिए। इन रसायनों के साथ अनाधिकृत प्रयोगों का संचालन करना अवैध है।
प्रयोगशाला में कई बार विद्यार्थियों को जब धारदार उपकरणों का प्रयोग करना पड़ता है तो उन्हें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए? ललिता जी, आप बताइए।
प्रयोगशाला में धारदार उपकरणों को प्रयोग में लाने के समय जो खतरा होता है, जैसे कि हाथों का कटना, छिलना आदि, यह सुरक्षा संकेत उसको दर्शाता है। इन उपकरणों को प्रयोग में लाते समय अत्यंत सावधानी बरतनी चाहिए, अन्यथा गंभीर चोटें भी लग सकती हैं।
बिल्कुल ठीक। यदि प्रयोग में लाया गया रसायन उत्तेजक और हानिकारक है तो हमें प्रयोग करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए? सृष्टि जी, आप हमें बताइए।
इस प्रतीक के अंतर्गत जोखिमों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है। यहाँ XN हानिकारक रसायनों को दर्शाता है और XI उत्तेजक पदार्थों को दर्शाता है। वाष्प को सांस के साथ अंदर लेने तथा इनके मानव शरीर के साथ संपर्क से बचें। जब विषाक्त पदार्थों को प्रयोग में लाया जाता है तो यह प्रतीक दिखाया जाता है। किसी गंभीर स्थिति में चिकित्सक से परामर्श लें।
ललिता जी, आप बताइए कि भौतिकी प्रयोगशाला में हम उच्च वोल्टेज और विद्युत संबंधी प्रयोग करते हैं, तो क्या इनके लिए कोई सुरक्षा संकेत उपलब्ध है?
हाँ, अवश्य है। उच्च वोल्टेज सुरक्षा संकेत को हम इस प्रकार दर्शाते हैं। उच्च वोल्टेज चेतावनी के संकेत में आप एक पीले त्रिकोण में एक बिजली बोल्ट तीर देख सकते हैं। यह प्रतीक उच्च वोल्टेज की चेतावनी देता है। उच्च वोल्टेज के संपर्क में आने से आपको गंभीर चोट भी लग सकती है। आपको हमेशा इस प्रतीक के साथ चिन्हित प्रयोगशाला के उपकरणों और क्षेत्रों से दूर रहना चाहिए। यदि आप ऐसे खतरे के करीब कार्य करते हैं तो आपको सुरक्षात्मक कपड़े और रबड़ के जूते पहनने चाहिए। विद्युत संकट के संकेत को हम इस प्रकार दर्शा सकते हैं। विद्युत संकट के सुरक्षा संकेत में आप एक जिगजैग तार और एक हाथ बना हुआ देख सकते हैं। इस प्रकार के खतरों से आपके शरीर में हल्की झंझनाहट से लेकर मृत्यु तक हो सकती है। यदि बिजली का खतरा होने का संदेह हो तो आपको उस उपकरण को तुरंत डिस्कनेक्ट कर देना चाहिए तथा इसका कारण किसी योग्य व्यक्ति द्वारा निर्धारित किया जाना चाहिए।
अब आप हमें ये बताइए कि क्या शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र से किसी प्रकार का खतरा मौजूद हो सकता है?
जी हाँ, अगर चार टेस्ला की शक्ति वाला चुंबकीय क्षेत्र उपस्थित है तो यह आपके तालुका में धात्विक स्वाद पैदा कर सकता है और आपको सर चकराने के लक्षण भी महसूस हो सकते हैं। प्रबल चुंबकीय क्षेत्र को हम इस सुरक्षा संकेत द्वारा दर्शा सकते हैं।
अंत में सृष्टि जी, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि रसायनों का स्वास्थ्य और पर्यावरण पर क्या असर पड़ सकता है?
यदि किसी पदार्थ पर यह सुरक्षा प्रतीक लगा है तो इसका अर्थ है कि इस पदार्थ के साथ लघु या दीर्घकालीन संपर्क गंभीर स्वास्थ्य समस्याएँ पैदा कर सकती हैं, जैसे कि कैंसर। ऐसे रसायनों के त्वचा से संपर्क और अंतर्ग्रहण से बचा जाना चाहिए।
तो सृष्टि जी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, क्या इन सुरक्षा संकेतों को प्रयोगशाला में लगाना अनिवार्य होता है?
जी हाँ, दुर्घटना से बचने और सुरक्षित कार्यस्थल बनाए रखने के लिए इन सुरक्षा संकेतों को प्रयोगशाला में लगाना अति अनिवार्य है।
तो आज हमने ये जाना कि इन सुरक्षा संकेतों को विभिन्न प्रयोगशालाओं में लगाया जाना चाहिए ताकि इसकी जानकारी से जागरूकता बढ़े और हम सुरक्षित रहें।